हेलो फ्रेंज आज हम बनाएंगे मैंगो हलवा आम का हलवा समरी में बहुत अच्छा लगता है बनाने में भी और बनता भी बहुत अच्छा है उसके लिए हमें कड़ाई में आधा कप गी लेंगे चितना आपने रवा लिया है उतना ही आपको गी लेना है और आधा कप रवा होने तक के मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह के से भून लेंगे यदि आपको घी कम लेना है तो आप थोड़ा कम भी ले सकते हैं अच्छा हल्बा बनाने के लिए उतना ही घेले जितना आप सूझ लेते हैं अब यह ऐसा गॉल्डन ब्राऊन होने में 10 से 15 मिनिट लग जाते हैं मिडियम फ्लेम पे गॉल्डन ब्राऊन होने तक के इसको चिलाते लेंगे हल्वा बनाते समय घी शक्कर और सूजी की मात्रा एक ही होनी चाहिए अब हम उसमें एक कप भरकर मैंगो का पल्प डालेंगे जितना सूजी लेते उससे चार गुना पानी लेते हैं तो उसी हिसाब से मैंने एक कप उसमें मैंगो पल्प और एक कप मैंने उसमें बॉयल गरम गरम दूद दाल दिया यानि यह हो गया चार चार गुनार सूजी से और हम इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे यह सब मीडियम फ्रेम पे करें जब हम पल्प बना रहे तब उसमें थोड़े से कटे हुए बादा आम भी दाल दे और अब उपर से हम कटे हुए बादाम और इलाइची पॉडर दाल के चलाएंगे हलवा जब तक चलाए जब तक कि वह घड़ाई को छोड़ने लगे अब हम उसको सब करेंगे गरमा गरम आम का हलवा उसके उपर हम बादाम दाल के उसको सब करेंगे बहुत टेस्टी लगता है गरमा गरम खाने में यम्मी डिलिशियस रेसीप ये समर में और रेगुलर हलवा से कुछ अलग परफेक उसका कलर आया है हम इसको सब करेंगे गरमा गरम खाने में बहुत अच्छा लगता है थेंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो अगर अच्छा लगी तो लाइक कीजिए